लोकसभा चुनाव में एनडीए को भारी बहुमत से जीत मिली थी। आपको लग रहा होगा कि आज इसकी बात हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बिहार के अंदर 40 में से 39 सीट दिलाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका एलजेपी नेता सूरजभान सिंह की भी थी। लेकिन इलेक्शन के बाद वो अचानक गायब हो गए थे और उनके समर्थक ये भी जानने को बेताब है कि अगर सूरजभान सिंह थे कहाँ। सूरजभान जी कहाँ थे आप? लोग ये भी जानना चाह रहे थे कि इलेक्शन के बाद आप पटना में बहुत दिनों तक थे नहीं।
इलेक्शन के बाद मैं स्वस्थ था और मैं राम मनोहर लोहिया में मेरा ऑपरेशन हुआ था, मैं वहीं अब समय काट रहा था।
अब आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं?
जी नहीं, अभी भी स्वस्थ नहीं है। 6 तारीख को मेरा वहाँ डेट है, हम जा रहे हैं दिखाने के लिए। उसके बाद जो डॉक्टर सलाह देंगे उस हिसाब से काम करेंगे।
चलिए, अस्वस्थता में भी आपने हमें समय दिया, इसके लिए धन्यवाद। सूरजभान जी, एक सवाल है, क्योंकि आप राजनेता हैं, ये एलजेपी में युवाओं के तरफ अचानक आप लोगों का ध्यान क्यों गया है कि सभी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी जो है युवाओं को सौंप दी जाए, जैसे चिराग पासवान हो, प्रिंस राज हो, चंदन जी हो, युवाओं की ओर क्यों फोकस कर रही है एलजेपी?
युवाओं देश के भविष्य, हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष माननीय चिराग पासवान जी युवाओं के प्रति अपने युवाओं हैं, अपने दिन रात लगे हुए हैं और उसी हिसाब से टीम तैयार किया जा रहा है जिसमें उन युवाओं में लोक जनशक्ति पार्टी अपनी भविष्य पार्टी को देख रही है। इसी के लिए सारी जवाबदेही बांट बांट के दिया गया।
तो ऐसे में भूमिका क्या होगी? रामविलास जी की क्या भूमिका होगी, पशुपति कुमार पारस की क्या भूमिका होगी और सूरजभान सिंह की क्या भूमिका होगी?
देखिए, सब अपने अपने काम में हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय रामविलास पासवान जी का जो आदेश होता है उस मुताबिक हम लोग काम करते हैं। जो उनका अभी निर्देश हुआ है उसी मुताबिक हम लोग चल रहे हैं।
झारखंड को लेकर भी कुछ निर्देश हुआ है सूरजभान जी?
जी नहीं, झारखंड लेके जिससे मुझे कोई निर्देश नहीं हुआ है। कल 5 नवंबर है, कल मेरे कार्यकारिणी की बैठक है। इस सब चीज़ का फैसला कल होगा, जिससे कि वहाँ
लेकिन जो चिराग पासवान जी का बयान आ रहा है लगातार कि झारखंड में एलजेपी इंटरेस्टेड है चुनाव लड़ने को,
चिराग पासवान जी का बयान आ रहा है तो संपूर्ण लोक जनशक्ति पार्टी का बयान है।
मतलब एलजेपी झारखंड में खूंटा गाड़ेगी, क्यों कहें कि क्योंकि वहाँ पे बीजेपी और जो सुदेश महतो की पार्टी है उनके बीच गठबंधन नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे में जेडीयू भी टाल ठोक रही है कि करे कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, एलजेपी भी कर रही है, तो ये परेशानी तो अंत में बीजेपी को ही होने जा रही है ना।
जी नहीं, मैं अगले बार भी एनडीए के पार्ट था। उस समय अगले बार जब विधानसभा हुई थी झारखंड का, उस समय जदयू उनकी पार्ट नहीं थे, हम पार्ट थे, अगले बार भी उनकी सहमति और मेरी सहमति मिलके ही वहाँ चुनाव लड़े थे। इस बार भी हम उनकी सहमति से ही और दोनों के सहमति मिलके ही वहाँ चुनाव लड़ा जाएगा। रह गई सवाल हमारी पार्टी के, तो हर लोग, हम लोग सभी एक शरीर का पार्ट हैं। जिस तरह भाजपा से जदयू कर रहे हैं, दिल्ली लड़ेंगे, झारखंड लड़ेंगे, सब अपनी अपनी पार्टी को मजबूती करने के लिए चाहता है, हम भी चाहेंगे। और कल कार्यकारिणी की बैठक है, इसमें इस चीज़ को फैसला
लेकिन एलजेपी तो हर बार बैक हो जाती है। जेडीयू तो मान लीजिए कि एक दो चुनाव लड़ भी गई, राष्ट्रीय पार्टी अगर एक दो राज्यों में और अच्छा परफॉर्मेंस हो जाता है तो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा भी जेडीयू ले सकती है, लेकिन एलजेपी तो हमेशा बीजेपी के आश्वासन के बाद बैक हो जाती है।
नहीं। बीजेपी ने मुझे जब जब जो आश्वासन दिया है उस चीज़ पर बीजेपी कायम रहे हैं। देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय रामविलास पासवान जी को राज्यसभा कहा गया था, उन्होंने भेजा। मेरी सीट की जो बंटवारा हुई जदयू और भाजपा में जो भी कुछ हुआ, लेकिन मुझे कह के सम्मानजनक ही, जैसे कि हर समय सम्मान दिया गया है बीजेपी की तरफ से, और उसमें नीतीश जी की भी सहमति रही है। इसलिए कल कार्यकारिणी की बैठक में इस चीज़ का फैसला होगा।
कल कार्यकारिणी की बैठक की आप बात कर रहे हैं, लेकिन अगर बिहार पॉलिटिक्स की बात करें तो क्या आप मानते हैं कि अमित शाह के बयान आने के बाद कि नीतीश के नेतृत्व में ही बिहार एनडीए चुनाव लड़ेगी, अब सब कुछ खत्म हो गया है, जो भी कंफ्यूजन था वो कंफ्यूजन दूर हो गया है?
कंफ्यूजन दूर हुई नहीं, नीतीश जी है ये 2005 से यदि चलाया 2019 में बहुत हर पार्टी में हर अलायंस में ऐसा होता है, टूट फूट, यहाँ इधर से कुछ उधर से कुछ, लेकिन ये सारी चीज़ की एक वर्ड में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अमित शाह जी ने एक लाइन में ख़त्म कर दिए कि बिहार की चुनाव माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के नेतृत्व में होगा और नीतीश जी मुख्यमंत्री रहेंगे।
लेकिन फिर भी बीजेपी के फायर ब्रांड नेता जो हैं वो मानने को तैयार नहीं हैं, या कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि अमित शाह ने कोशिश की है, लेकिन जो बिहार बीजेपी के फायर ब्रांड नेता कहे जाते हैं उनके समर्थक हों या वो खुद हों, वो दूसरी पॉलिसी पे काम कर रहे हैं।
आप अभी ये बता दीजिए हमको, अभी दिन है कि रात?
अभी रात है।
रात है। तो जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के बयान आया वही बयान को न माना जाएगा। कोई कुछ बोल ले उस चीज को हम महत्व नहीं देते हैं। आदरणीय अमित शाह जी ने जो बोल दिया उस पर मोहर लग गया एनडीए का, इसमें कहीं छो पच नहीं है।
लेकिन उसके बावजूद भी आपने देखा होगा कि उपचुनाव में क्या रिजल्ट आया है। अगर एलजेपी के लिए छोड़ दे, एलजेपी की बात छोड़ दे, तो बुरी तरह परास्त हुआ है एनडीए।
2010 में नहीं बुरी तरह पराजित हुए थे, जैसे कि नहीं याद है एमएलसी कहती में उपचुनाव में, ये उपचुनाव उपचुनाव है, इतनी धाराएं हैं, और इतनी जैसे कि वोट एनडीए गठबंधन के पास है कि सामने किसी से कोई लड़ाई ही नहीं। आपको आज हम कह देते हैं, लिख लीजिएगा आप मेरी बात, 200 से ऊपर सीट से सरकार नीतीश जी के नेतृत्व में बिहार की बनेगी।
लेकिन कैसे? अगर मान लीजिए कि बिना गठबंधन के लोकसभा चुनाव की बात छोड़ दीजिए क्योंकि उसमें नरेंद्र मोदी चेहरा थे, लेकिन अगर बिहार की बात करें बिना गठबंधन के आरजेडी ने खुद को साबित कर दिया है। तेजस्वी के नेतृत्व में आपने देखा होगा कि उपचुनाव में अच्छा परफॉर्मेंस दिया, और वो भी जबकि महागठबंधन नहीं था, मांझी अलग चुनाव लड़ रहे थे, मुकेश सहनी अलग चुनाव लड़ रहे थे, और कांग्रेस आरजेडी का भी गठबंधन ठीक से नहीं हुआ था।
अमित जी, आप हमारे छोटे भाई के समान हैं। मैं अपना अनुभव से कह सकता हूं कि आरजेडी क्या साबित करेगा। अकेले नीतीश जी 22 सीट पर उसको ला दिए थे आरजेडी का। ये तो जरा सा एनडीए की गलती से फिर वे जिंदा हो गए, वो हैं कहाँ? इस चीज़ को ही ख्याल रखिए।
यानी आपको लगता है कि 2020 में कोई मुकाबला नहीं है?
है ही नहीं है सामने, फिगर का चुनाव है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी देश का फिगर है, उसी तरह जैसे कि नीतीश जी बिहार का फिगर है। सामने किससे लड़ाई है?
अच्छा, आखिरी सवाल ये बता दीजिए कि एनडीए के कुनबे में सिर्फ अमित शाह, मतलब बीजेपी, नीतीश कुमार और रामविलास पासवान होंगे या कुनबा बढ़ेगा? क्योंकि एक इंटरव्यू में आपने मुझसे कहा था कि मकर संक्रांति के बाद देखिएगा कितने लोग हमारे साथ आते हैं, मांझी जी हों या अन्य लोग हों।
आने दीजिए समय, अब एक ही दिन सब आप हमसे पूछ लीजिएगा तो कुछ तो बचा के दूसरे दिन के लिए रहने दीजिए।
चलिए, सूरजभान सिंह थे हमारे साथ, काफ़ी दिनों के बाद मीडिया में नज़र आए हैं। बता रहे थे कि वो कहाँ थे, अस्वस्थ चल रहे थे, लेकिन मीडिया में आते हुए फिर से एक बार उन्होंने कह दिया है कि बिहार में नीतीश कुमार ही होंगे और 200 सीट से ऊपर एनडीए जीतेगी।